हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते में महिला को क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं, इसी के बारे में वीडियो में विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। प्रेगनेंसी का पहला हफ्ता या फर्स्ट वीक ऑफ प्रेगनेंसी हम किसको बोलेंगे? पीरियड मिस होने से पहले ही आ, महिला का फर्स्ट वीक स्टार्ट हो जाता है। जब भी महिला का ओवुलेशन होता है, ओवुलेशन होने के बाद में इम्प्लांटेशन हो जाता है, उस प्रोसीजर को हमारा फर्स्ट वीक प्रेगनेंसी आएगा। प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते में महिला के बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, तो जब भी ओवुलेशन होता है वो हमारे पीरियड के चौदहवें दिन पे होता है। अगर आपकी पेशेंट की पीरियड साइकिल डिफरेंट है, तीस दिन, बत्तीस दिन, पैंतीस दिन, चालीस दिन की, तो उसमें ओवुलेशन के डेज अलग हो सकते हैं। पर हम एक नॉर्मल पीरियड साइकिल के बारे में बात कर रहे हैं, जिन महिलाओं की अट्ठाईस डेज की पीरियड साइकिल रहती है उसके बारे में। अगर आपके पेशेंट की पीरियड साइकिल नॉर्मल है, अट्ठाईस दिन तीस दिन की है, तो इसके हिसाब से हमारा जो ओवुलेशन होगा वो चौदह दिन और सोलह दिन पे होगा। तो जब आप इस दरमियान कांटेक्ट में आते हैं, आपका एग और स्पर्म मिल जाता है, उसके बाद में फैलोपियन ट्यूब के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन होके एक जाइगोट बनता है जो कि नीचे आकर के यूट्रस में आके इम्प्लांट होता है। तो ये हमारा फर्स्ट वीक होता है। जब भी फर्स्ट वीक स्टार्ट होता है, हमारा बच्चा यूट्रस में आके चिपकता है फीटस, उस दौरान महिला को हल्का फुल्का पेट में दर्द होता है। पेट दर्द बहुत ज़्यादा नहीं होता है, जैसे महिला बैठी हुई है या सोच रही है या वो सो रही है, रिलैक्स होके सो रही, तब पेशेंट को थोड़ा सा लगेगा कि मेरे पेट में कुछ तो खुचाव हो रहा है, कुछ गड़बड़ चल रही है, या फिर माइनर सा पेन हो रहा है, जिसके लिए उसको कोई मेडिसिन की नीड नहीं रहती है। वो दर्द थोड़ी देर के लिए होता है, फिर अपने आप ठीक हो जाता है। तो ये जब हमारा बच्चा या हमारा फीटस यूट्रस में आके कनेक्ट होता है तब की प्रोसीजर रहती है। जैसे ही हमारा जो फीटस है वो यूट्रस में आके चिपकेगा तो उसके बाद में जब आ, हमारा इम्प्लांटेशन होता है तो उस दौरान इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी होती है, यानी कि बच्चा यूट्रस में आके चिपकता है। जैसे कि हमारा बच्चा ये यूट्रस है, इसमें आके चिप, चिपक रहा, घर बना रहा, तो यहाँ वो गड्ढा बनाता है। गड्ढा मीन्स वो जगह बनाता है। तो उस दौरान यहाँ का ब्लड कहाँ जाएगा, वेजाइना के थ्रू बाहर आएगा। तो उस कंडीशन को हम इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बोलते हैं कि हल्की फुल्की स्पोर्टिंग हुई है पेट दर्द के साथ में, तो ये नॉर्मल रहती है, इसमें घबराने की या पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। इसके बाद में दूसरा लक्षण होता है कि ब्रेस्ट में पेन या सूजन आने लगती है, साथ ही में बॉडी में थोड़ा टेम्परेचर बढ़ने लगता है या हल्का फीवर हम कह सकते हैं कि भाई हाथ पैरों में दर्द है, बहुत तेज ठंड लग के बुखार नहीं आ रहा है, सिर्फ थकावट सा महसूस हो रहा है, या ऐसा लग रहा है कि मुझे थोड़ा माइनर सा फीवर है, मैं सो रही हूँ तो बॉडी गर्म हो रही है, इस तरह के लक्षण आते हैं। तो ये भी प्रेगनेंसी के फर्स्ट वीक में ही इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। इसके बाद में जब भी महिला गर्भधारण यानी कि कंसीव कर लेती है तो महिला को थकावट होने लगती है, ब्रेस्ट में पेन होता है और इंडाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम होने लगती है, जैसे गैस बनना, हाइपर एसिडिटी होना, ब्लोटिंग होना या पेट साफ नहीं होना या फिर इसके बाद में भूख कम लगना, स्वाद में परिवर्तन आना, इस तरह की प्रॉब्लम कंसेप्शन के बाद में होने लगती है, क्योंकि बॉडी में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का लेवल बढ़ जाता है, जिसके कारण हमारा जो पाचन तंत्र रहता है, खाना पचने की जो प्रोसीजर रहती है वो डाउन पड़ जाती है। तो जब भी महिला गर्भधारण कर लेती है तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का लेवल बढ़ने के कारण पाचन तंत्र से रिलेटेड प्रॉब्लम पेशेंट को होने लगती है, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होती है, बहुत वीकनेस लगती है। तो ये सारे जो लक्षण हैं ये हमारे प्रेगनेंसी की शुरुआत के लक्षण रहते हैं, प्रेगनेंसी के फर्स्ट वीक के लक्षण रहते हैं। अब इसके बाद में आपका पीरियड मिस हो जाता है, तो पीरियड मिस होने के बाद में आपको एक हफ्ते बाद प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना चाहिए जो कि पॉजिटिव आएगा। तो हम समझ सकते हैं कि जो इससे पहले लक्षण दिखाई दे रहे थे वो आपको प्रेगनेंसी के साइन थे कि आप कंसीव कर लिए हो। तो इस तरह से हमको प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते में इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं जो कि नॉर्मली रहते हैं, इसके लिए कोई घबराने की आवश्यकता नहीं है आपको। ये सारे लक्षण टाइम के साथ में एडजस्ट हो जाते हैं आपकी बॉडी में और आप भी इनसे डील करना सीख जाते हैं। आशा करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं प्रेगनेंसी के पहले हफ्ते के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे पाई हूँ। धन्यवाद।